जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Gyan Coaching Centre में स्वागत है। आज मैं आपके लिए 25 agriculture कंपटीशन के Entomology के क्वेश्चन लेके आया हूं, जो कि इंटर, बीएससी, एमएससी, कोई भी कंपटीशन एग्जाम हो, हर जगह ये Entomology के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्हीं से कहीं ना कहीं क्वेश्चन ये इसमें से पूछे जाते हैं और यही क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, ये है excreta of earthworm is called as. जो एक्सक्रीटा अर्थवार्म का जो एक्सक्रीटा होता है, जिसको क्या बोलते हैं हिंदी में, मल मूत्र बोलते हैं, उसको क्या कहते हैं? तो अर्थवार्म आप जानते होंगे किसको बोलते हैं, केचुआ को बोलते हैं। अब केचुआ के मल मूत्र को क्या कहते हैं, ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो पहला ऑप्शन आपका क्या है, वर्मी कंपोस्ट। क्या है? Vermi compost. दूसरा ऑप्शन है आपका वर्मी मैन्योर और तीसरा है वर्मी कास्टिंग। तो जो आपका वर्मी कंपोस्ट है वो जो केचुआ से खाद बनाई जाती है, जो एक्सक्रीटा से खाद बनाई जाती है, उसको बोलते हैं वर्मी कंपोस्ट। और वर्मी मैन्योर क्या है, ये भी वही है जो उसकी खाद कहते हैं। लेकिन पूछा क्या गया आपसे कि एक्सक्रीटा ऑफ अर्थवर्म, तो एक्सक्रीटा ऑफ अर्थवर्म को क्या कहेंगे, वर्मी कास्टिंग कहते हैं। इसका सही ऑप्शन क्या होगा, वर्मी कास्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, yellow sticky trap is use for. जो आपका पीले चिपचिपी जाल का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? एक होता है ट्रैप होता है जो इंसेक्ट को पकड़ने के लिए किया जाता है या किसी भी चीज को पकड़ने के लिए जो यूज किया जाता है, फंसाने के लिए यूज किया जाता है, उसको ट्रैप बोलते हैं। और इंसेक्ट को पकड़ने के लिए दो तीन ट्रैप यूज किए जाते हैं। पहला है येलो स्टिकी ट्रैप और फिरोमोन ट्रैप, दूसरा है वाटर येलो स्टिकी ट्रैप, यही सब यूज किए जाते हैं। तो इसमें किस इंसेक्ट को पकड़ने के लिए येलो स्टिकी ट्रैप का यूज किया जाता है? तो पहला ऑप्शन क्या है हमारा, एफिड, दूसरा ऑप्शन है लीफ माइनर और तीसरा है स्केल इंसेक्ट, चौथा ऑप्शन है आपका मिलीबग। तो इनमें से किस इंसेक्ट को पकड़ने के लिए येलो स्टिकी ट्रैप का यूज किया जाता है? और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी एग्जामों में ये पूछ लिया जाता है। तो इसमें क्या ऑप्शन सही रहेगा आपका, एफिड। एफिड का, एफिड को पकड़ने के लिए हम येलो स्टिकी ट्रैप का यूज करते हैं, क्योंकि पीले रंग के प्रति जो एफिड है आपका, ये ज्यादा अट्रैक्टिव होता है। इसीलिए रात के टाइम में या दिन के टाइम में आप देखेंगे जब आप पीला कपड़ा पहनते हैं तो उसमें माहू आकर या कीड़े जो आके बैठ जाते हैं वो माहू होते हैं ज्यादातर।
इसीलिए येलो कलर का जो स्टिकी ट्रैप है उसका यूज एफिड के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ग्रास हॉपर, लोकस्ट और cricket belong to the order. ये पूछा गया आपसे कि ग्रास हॉपर, लोकस्ट, क्रिकेट किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, संबंधित हैं या किस ऑर्डर में आते हैं। तो पहला है हमारा ऑप्शन आर्थोपिटेरा, दूसरा है एम्बियोपिटेरा, तीसरा ऑप्शन है आपका फास्मिडा और चौथा ऑप्शन है आपका डिक्टियोपिटेरा। तो हमारे Entomology में, इंसेक्टा में 29 कुल ऑर्डर हैं। कितने ऑर्डर हैं? 29 ऑर्डर हैं। 29 ऑर्डर में ग्रास हॉपर, लोकस्ट और क्रिकेट किस ऑर्डर में आते हैं? वो आते हैं आर्थोपिटेरा ऑर्डर में आते हैं। एम्बियोपिटेरा में एम्बियोपिटेरांस आते हैं। फास्मिडा में आपके कौन से इंसेक्ट आते हैं? वो आते हैं स्टिक और लीफ इंसेक्ट आते हैं। स्टिक इंसेक्ट बिल्कुल लकड़ी की तरह दिखता है, सेम टू सेम जैसे लकड़ी होती है आपकी, स्टिक होती है, डंडे ही होती है, वैसा दिखता है। और लीफ इंसेक्ट लीफ की तरीके दिखता है, पत्ती के आकार का होता है। अगर जो वो पत्ती में बैठा हो तो वो दिखाई नहीं देता कि ये पत्ती है या इंसेक्ट है। इसमें डिक्टियोपटेरा में आपके आता है कॉकरोच और प्रेंगमेंटिस। कॉकरोच और प्रेंगमेंटिस डिक्टियोपटेरा में आता है। तो क्रिकेट और लोकस्ट जो टिड्डी है आपकी ग्रास हॉपर, ये किसमें आते हैं? आर्थोपटेरा में आते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब आपका चौथा कौन सा है क्वेश्चन? ये है the host plant for eri silk worm. मैंने आपको बताया है जो सिल्क वार्म के वीडियो हमने डाले थे, रेशम कीट के डाले थे, उसमें से हमने बताया था कि होस्ट और किसमें पाले जाते हैं, कितने टाइप के सिल्क वार्म जो होते हैं किसमें पाले जाते हैं, रेशम कीट होते हैं, कितनी स्पीसीज होती हैं, ये हमने आपको दो वीडियो डाले हैं उसमें बताया है सारी चीजें। तो उसी से ये देखो एक क्वेश्चन पूछा गया है कि the host plant of eri silk worm, eri रेशम कीट के लिए मेजबान पौधा है, किस पौधे में इरी सिल्क वर्म पाला जाता है? तो कौन सा है? रेसिनस कम्युनिस और क्या है? मोरस स्पीसीज, टर्मिनेलिया अर्जुना और ये क्या है? मचेलिस बोमिसियान या बोमिसियाना। ये तो ये चार ऑप्शन है आपके।
अब चार ऑप्शन में क्या है, ये जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है रेसिनस, रेसिनस में आपको जिसको बोलते हैं कैस्टर, क्या कहते हैं? कैस्टर, अरंडी का पौधा उसको बोलते हैं। उसमें आपका इरी सिल्क वर्म पाला जाता है। और इरी सिल्क वर्म, मूंगा सिल्क वर्म का जो रिसर्च सेंटर बना हुआ वो कहां पर है? असम में बना हुआ है। तो ये कैस्टर के प्लांट में इरी सिल्क वर्म पाला जाता है, जिसका ये साइंटिफिक नेम है रेसिनस क्यूमिनिस। उसके बाद जो मोरस है, मोरस एल्वा, जो सहतूत, उसमें रेशम की बॉम्बक्स, बॉम्बिक्स मोराई ना, उसको पाला जाता है। तो ये रेशम के कीट को पाला जाता है जिसको बोलते हैं मलबेरी सिल्कवर्म। टर्मिनेलिया अर्जुना, इसको टसार सिल्कवर्म जो था वो पाला जाता है इस प्लांट में। ये रहे, तो इसमें आपका जो ऑप्शन सही रहेगा होस्ट प्लांट इरी सिल्कवर्म, वो है Ricinus communis. Next, which of the following is a true fly. अब आप इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखना कि ये क्या पूछा गया है कि ट्रू फ्लाई किसको बोलते हैं, मॉस्किटो को या ड्रैगन फ्लाई को, हाउस फ्लाई को, नॉन ऑफ दीज। तो इसमें आपको बताना है कि जो सत्य मक्खी है वो किसे कहते हैं, तो वो हाउस फ्लाई को कहते हैं। हाउस फ्लाई जो है आपकी घरेलू मक्खी है, उसको ट्रू फ्लाई कहते हैं। ड्रैगन फ्लाई आपकी किसमें, अब ये ट्रू फ्लाई किसमें आती है, ये आती है आपकी डिप्टेरा ऑर्डर में आती है। ड्रैगन फ्लाई किसमें आता है, ये आता है आपका ओडोनोटा ऑर्डर में आता है। मॉस्किटो किसमें आता है, ये भी डिप्टेरा में आता है। ड्रैगन फ्लाई तो आप सभी लोगों ने देखा होगा, जो बरसात के टाइम पर ऊपर जो पतंगे आसमान में बहुत ज्यादा उड़ते हैं वो ड्रैगन फ्लाई होता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, हाउस फ्लाई। हाउस फ्लाई को ही ट्रू फ्लाई कहते हैं। हनी बी इज ए, मधुमक्खी एक है। हमने मधुमक्खी का एक वीडियो लेक्चर एक डाला है, उसमें बताया कि मधुमक्खी के बारे में बताया है, और उसी से एक ये क्वेश्चन है कि मधुमक्खी एक है, हनी बी इज ए, तो क्या है, स्कैवेंजर्स, पैरासाइट, प्रीडेटर या पॉलिनेटर। तो हनी बी क्या है, हनी बी एक बेनिफिशियल इंसेक्ट है।
लाभदायक कीट है, वो हार्मफुल नहीं है। तो इसलिए स्कैवेंजर्स तो हो नहीं सकता है। स्कैवेंजर्स उनको कहते हैं जो सड़ी गली चीजें या डिकम्पोज मटेरियल जो होता है उनको ले जाते हैं, जैसे डंक रोलर हो गया ना, गुबड़ेला जिसको बोलते हैं, गुबड़ेला को स्कैवेंजर्स कहते हैं, ठीक, डंक रोलर को। पैरासाइट किसे कहते हैं? पैरासाइट कहते हैं जब कोई इंसेक्ट अपना जो जीवन यापन है वो दूसरे के ऊपर आधारित हो, उसको पैरासाइट कहते हैं। प्रीडेटर, ये भी यही है कि प्रीडेटर और पैरासाइट में इतना ही अंतर है कि जो पैरासाइट होता है वो अपने होस्ट को किल नहीं करता, प्रीडेटर क्या करता है कि अपने होस्ट को ही किल कर देता है। पॉलिनेटर, हनी भी एक क्या है, पॉलिनेटर है, ये पॉलिनेशन के काम में आता है। जैसे मस्टर्ड क्रॉप में, ऑनियन क्रॉप में सबसे ज्यादा पॉलिनेशन कौन करता है? हनी भी करती है। लगभग लगभग मस्टर्ड में 33 से 40% तक यील्ड इंक्रीज कर देती है, और ऑनियन क्रॉप में जो आपकी प्याज की खेती है उसमें 100 से 150% तक यील्ड को इंक्रीज करता है, पॉलिनेटर को बढ़ा देता है। तो हनी भी क्या है, पॉलिनेटर है एक। Next, in honey bee the queen substance is secreted by. Honey bee में जो क्वीन सब्सटेंस है, मधुमक्खियों में रानी पदार्थ किसके द्वारा स्रावित होता है? तो रानी पदार्थ का काम क्या होता है, वो क्या करती है कि जो क्वीन सब्सटेंस है वो अपने जो कॉलोनी है उनको एकत्र रखता है, उससे पता चलता है कि यहां पर हमारा कॉलोनी बनी हुई है। तो क्वीन सब्सटेंस कहां से स्रावित होता है? तो आपका पहला ऑप्शन है मैंडिबुलर ग्लैंड, दूसरा ऑप्शन है एसिड ग्लैंड, और तीसरा ऑप्शन है आपका फैरिंजियल ग्लैंड, चौथा ऑप्शन है वैक्स ग्लैंड। तो मधुमक्खी में क्वीन सब्सटेंस जो है वो मैंडिबुलर ग्लैंड से स्रावित होता है, एसिड ग्लैंड से एसिड जो कि मधुमक्खी का बी विनम है, फैरेंजियल ग्लैंड से आपका रॉयल जेली और वैक्स ग्लैंड से वैक्स का स्रावण होता है। ठीक। The common name of the pest Nilaparvata lugens, ये देखो ये साइंटिफिक नेम दिया है आपका, नीला परवाता लूजेंस, ये साइंटिफिक नेम दिया है। अब ये पूछा गया है किसका साइंटिफिक नेम है, उसका कॉमन नेम पूछा गया है। अब अगर जो आपको साइंटिफिक नेम पता है तो ये आप ऑप्शन इसका करेक्ट लगा सकते हैं। तो पहला ऑप्शन क्या है इसका, येलो स्टेम बोरर। अब देखिए येलो स्टेम बोरर का क्या नाम है, ये राइस में लगता है येलो स्टेम बोरर, उसका मोनोफेगस इंसेक्ट भी है ये।
राइस में। तो येलो स्टेम बोरर का साइंटिफिक नेम क्या होता है? सरकोफेगा इंसर्टुलस। ब्लिस्टर बीटल ये भी नहीं होगा। ब्राउन प्लांट हॉपर ये इसका करेक्ट ऑप्शन है। ब्राउन प्लांट हॉपर का बीपीएच का साइंटिफिक नेम नीला परवाता लूजेंस है। ग्रे बीबिल ये भी नहीं है, तो ये नहीं है और इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? Brown plant hopper. Next, the light producing substance is glowworm firefly. Firefly एक तो पहले मालूम होना चाहिए कि फायरफ्लाई किसमें आती है, ठीक। अब जो आपका जुगनू होता है, फायरफ्लाई किसको कहते हैं? जुगनू को कहते हैं। लैम्प्रेडी फैमिली है उसकी, जुगनू की। अब ये रात में जो जुगनू चमकते हैं वही पूछा गया कि लाइट प्रोड्यूसिंग सब्सटेंस क्या है, तो पहला है लूसीफेरिन, फिर है लूसीफेरेज, फिर है लूसीथ्रिन और लूसीफेरिनिन। ये हैं आपके ऑप्शन। तो इसका करेक्ट ऑप्शन आपका क्या होगा? लूसीफेरिन होगा। ये ध्यान रखें, एग्जामिनर यही करता है। ये देखिए सारे में ल्यूसी लगा दिया है। अब आप वहां पर अगर जो सिर्फ इतना याद रखेंगे, लूसीफेरेज भी कर सकते हैं, लूसीफे ल्यूसीथ्रिन भी हो सकता है, लेकिन आपको अगर जो सही मालूम होगा तो आप लगाएंगे क्या? Luciferin. Next, in honey bee worker the royal jelly is secreted from. मधुमक्खी, श्रमिक मधुमक्खी में शाही जेली का स्रावण होता है, तो कहां से होता है? रॉयल जेली कौन बनाता है? वो बनाता है वर्कर। वर्कर ही रॉयल जेली को बनाता है, जिसको उसके कॉलोनी में जो बच्चे होते हैं वो खाते हैं। और जो रानी मधुमक्खी होती है वो हमेशा रॉयल जेली खाती है। ये काफी कॉस्टली होती है, बहुत महंगी मिल, मिलता है रॉयल जेली, लाखों में इसकी कीमत होती है। तो रानी है तो रानी क्या सस्ता खाना थोड़ा खाएगी, वो महंगा खाना खाएगी ना, तो इसीलिए रॉयल जेली को खाती है वो। ठीक, शाही है तो शाही चीजों को ग्रहण करेगी। तो रानी मधुमक्खी हमेशा रॉयल जेली को खाती है, जो कि बनाता कौन है? वो वर्कर बनाते हैं उसके। मैंने पहले भी आपको अपने लेक्चर में बताया है कि जो रानी मधु, जो कॉलोनी होती है, कॉलोनी में जो कास्ट होते हैं, कास्ट में क्या एक रानी होती है, ड्रोन होते हैं और वर्कर होते हैं। तो वर्कर बहुत सारा काम करते हैं, उनमें से एक काम ये भी है कि वो रॉयल जेली को बनाते हैं। तो रॉयल जेली जो बनाते हैं वो कैसे बनती है और कहाँ से श्रावण होती है, तो वो देखिए पहला ऑप्शन क्या है, एलिमेंट्री कैनाल, दूसरा ऑप्शन आपका फायरेंजियल ग्लैंड, फिर तीसरा है मिडगट और चौथा ऑप्शन आपका हाइंडगट। तो रॉयल जेली जो है वो फायरेंजियल ग्लैंड से, कहाँ से, फायरेंजियल ग्लैंड से स्रावित होती है। सिक्रेटेड कहाँ से होती है, फायरेंजियल। ये जो आपके हनी भी है इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला क्या है, the respiratory organ is Arachnida. मेरे आर्थ्रोपोडा के जो पहला लेक्चर गया है उसमें हमने डिटेल बताई है और उसी से ये क्वेश्चन है कि अरेक्निडा या आर्चिनिडा में श्वसन अंग है, क्या है, श्वसन अंग। तो कहां से श्वसन करता है, तो पहला ऑप्शन क्या है, बुकलंग्स। क्या है, बुकलंग्स। दूसरा है ट्रैकिया, तीसरा है क्यूटिकल और नॉन ऑफ दीज. तो इसका सही ऑप्शन आपका क्या होगा, बुकलंग्स होगा। बुकलंग्स के द्वारा अरेक्निडा में, और अरेक्निडा में कौन से वो आते हैं एनिमल या कह सकते हैं जीव, तो वो है आपके टिक्स, माइट, स्कॉर्पियन और स्पाइडर, बिच्छू, मकड़ी, ये सब इसमें आते हैं। तो इनमें जो श्वसन होता है वो किसके माध्यम से होता है, वो बुकलंग्स के से होता है। ट्रैकिया इंसेक्ट में, इंसेक्ट में श्वसन ट्रैकिया के द्वारा होता है और क्यूटिकल। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, बुकलंग्स। नेक्स्ट ये क्या है, which all the following is repellent to mosquito. तो आप जानते हो रिपेलेंट मतलब क्या होता है, भगाना, जिसको, जिससे भाग जाए इंसेक्ट। तो मॉस्किटो क्या है, जो भी आप घर में जलाते हो मोटीन या कोई ऑयल लाते हो तो वो क्या होते हैं, रिपेलेंट होते हैं। क्या होते हैं, रिपेलेंट होते हैं। तो उसी में पूछा गया कि रिपेलेंट कौन सा है, तो पहला ऑप्शन डीट, दूसरा है ऑयल ऑफ साइट्रोनेला, तीसरा ऑप्शन है आपका डाइमेथाइल थैलीलेट और ऑल ऑफ दीज. तो इनमें से डीट भी है, ये भी रिपेलेंट का काम करता है, मॉस्किटो को भगाता है और मच्छर को भगाने का काम करता है। ऑयल ऑफ साइट्रोनेला, साइट्रोनेला भी ये भी काम करता है और डाइमेथाइल थैलीलेट भी रिपेलेंट का काम करता है। तो इसमें सभी ऑप्शन आपके सही। ये तो साइट्रोनेला तो आप देखा होगा कि उसमें लिखा रहता है जब आप लेने जाते हो कि ये साइट्रोनेला है, और इसका पौधा भी देखा होगा बिल्कुल, अ, लेमन की तरह इसमें खुशबू आती है हल्की सी। तो इनमें सभी जो हैं वो रिपेलेंट का काम करते हैं और अट्रैक्टेंट, रिपेलेंट, यही एंटीफीडेंट, ये सब होते हैं, तो उनमें से ये रिपेलेंट है। In India domestic quarantine measure have been implicated against. अब देखिए ये क्या पूछा गया, भारत में घरेलू क्वारंटाइन उपायों को किसके विरुद्ध किया जाता है? तो किस इंसेक्ट के विरुद्ध डोमेस्टिक क्वारंटाइन किया जाता है? तो पहला ऑप्शन क्या है आपका, सैनजोस स्केल, दूसरा है फ्रूट फ्लाई, और तीसरा ऑप्शन मैंगो हॉपर, चौथा ऑप्शन शुगर कैन स्केल। लेकिन इसमें क्या है कि जो भारत में डोमेस्टिक क्वारंटाइन है वो किसके, किस इंसेक्ट के लिए है? वो है सैनजोस स्केल के लिए। अगला, passing of ropes over the crop help to manage. रस्सी को फसल के ऊपर से गुजारने से प्रबंध में मदद मिलती है। तो हमने जो इंसेक्ट पेस्ट ऑफ राइस का लेक्चर डाला उसमें ये बताया। देखो यही तो होता है कि ये थ्योरी से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इस प्रकार से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर जो आप थ्योरी को अच्छे से पढ़ेंगे तब आपको हर चीज क्लियर होगी, हर एक क्वेश्चन क्लियर होगा। तो हमने पहले ही आपको ये बताया, हम, हमारे जो वीडियो हैं उनमें से ये स-, सभी को बताया गया है, जो इनमें ज्यादातर क्वेश्चन हैं उन्हीं से हैं और ऐसे ही क्वेश्चन ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसमें ये पूछा गया है कि रस्सी के माध्यम से किसका प्रबंध कर सकते हैं। Rice case worm, brown plant hopper, rice leaf folder, green leaf hopper, और ये सभी क्या हैं, राइस के इंसेक्ट हैं। तो इनमें जो राइस केस वार्म है निम्फुला डिपंकटेलिस, इसका साइंटिफिक नेम है, इसमें रस्सी के माध्यम से मैनेजमेंट होता है। उसके रस्सी क्या करेंगे, एक तरफ दो आदमी मिलकर रस्सी को पकड़ लेंगे और फसल में इस तरह जाएँगे। जब पेड़ हिल जाएगा तो वो क्या होगा कि इंसेक्ट जो है वो पानी में गिर जाएगा, गिरने से वो खत्म हो जाते पानी में, इसलिए इसका मैनेजमेंट हो जाता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, ब्राउन प्लांट, ये rice case worm, brown plant hopper नहीं है, rice leaf folder, green leaf hopper ये नहीं है, राइस केस वार्म इसका सही ऑप्शन है। अगला क्या है, first synthesis of DDT was done by.
ये जो हमारा डीडीटी है, ये हमारा फर्स्ट इंसेक्टिसाइड भी है, केमिकल। अब ये पूछा गया है कि इसको सबसे पहले किसने सिंथेसिस किया था, संश्लेषण किसने किया, किस साइंटिस्ट ने किया। तो इसका पहला ऑप्शन क्या है? मुलर, दूसरा है जिडलर और तीसरा है श्रेडर, नॉन ऑफ दीज। ये चार ऑप्शन है आपके। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? ऑर्थमार जिडलर। 1874 में इन्होंने इसका संश्लेषण किया था। और जो इसकी प्रॉपर्टी है वो मुलर ने दी है। इसकी प्रॉपर्टी किसने दी है? मुलर ने दी है। श्रेडर ने क्या किया था कि इन्होंने एक्शन बताया था ऑर्गेनो फास्फोरस का। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? जिडलर। और देखिए ये भी पूछा जाता है कि इसका जो सिंथेसिस है वो किसने किया है? वो जिडलर ने किया, लेकिन जो इसकी प्रॉपर्टी दी है वो मुलर ने दी है। प्रॉपर्टी भी पूछी जाती, मुलर ने दी है। नेक्स्ट क्या है? Halteres are present in order. अब ये पूछा गया कि हेल्टेयर्स किस ऑर्डर में प्रेजेंट होते हैं, तो ये एक विंग होता है। क्या है? विंग है जो हेल्टेयर्स का काम करते हैं। अब वो किस ऑर्डर में? तो ओडोनोटा है पहला ऑप्शन, दूसरा है डिप्टेरा, तीसरा है लेपिडोप्टेरा और चौथा ऑप्शन आपका क्या है? कोलियोप्टेरा। तो हेल्टेयर्स आपके किसमें मौजूद होते हैं? वो है हाउस फ्लाई में। किसमें? House fly. अब हाउस फ्लाई आती किस ऑर्डर में है? वो है डिप्टेरा ऑर्डर में आती है, क्योंकि ओडोनोटा में तो ड्रैगन फ्लाई आती है। लेपिडोप्टेरा में क्या उनसे आते हैं? बटरफ्लाई, मोथ आते हैं। कोलियोप्टेरा में बिबिल्स और बीटल आते हैं। तो हेल्टेयर्स जो विंग होते हैं वो कहाँ, किस ऑर्डर में होते हैं? वो डिप्टेरा ऑर्डर में होते हैं, हाउस फ्लाई में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? White ant belong to the order. ये पूछा गया है सफेद चींटियां किस वर्ग से हैं। अब ये बहुत कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। आंट जो है वो उसका ऑर्डर अलग है, व्हाइट आंट का ऑर्डर अलग है। तो जो आंट है वो हाइमेनोप्टेरा में आता है। आंट किसमें आता है? हाइमेनोप्टेरा में, जिसमें मधुमक्खी आती है, हनी भी आपकी आती है, उसमें आंट आता है। लेकिन व्हाइट आंट किसे कहते हैं? टर्माइट को कहते हैं, दीमक को। तो दीमक किसमें आते हैं? वो आते हैं आइसोप्टेरा में।
तो कभी भी कंफ्यूज मत होना, एग्जाम में यही पूछा जाता है कि व्हाइट वो भ्रमित करने के लिए, ये सब भ्रमित करने के लिए है कि व्हाइट आंट, आंट पूछ दिया। अब आपने पढ़ा है कि आंट जो किसमें आती है, वो हाइमेनोपटेरा में आती है। पूछ रहा व्हाइट आंट, तो व्हाइट आंट ये जानना जरूरी कि व्हाइट आंट किसे कहते हैं, तो वो टर्माइट को कहते हैं, दीमक को। तो दीमक किसमें, आइसोपटेरा में। हाइमेनोपटेरा में हम बता चुके हैं हनी भी है। हेमीपटेरा में बग आते हैं, एफिड आते हैं, व्हाइट फ्लाई आती है। स्टेप्सी पटेरा में स्टेप्सी पटेरांस आते हैं। अगला, arthropod include approximately how to much percentage of total species in animal kingdom. Arthropoda में जानवरों के साम्राज्य के कुल प्रजातियों का लगभग कितना प्रतिशत शामिल है? तो अब आर्थ्रोपोडा में कितने प्रतिशत शामिल है? पहला ऑप्शन 25, बी ऑप्शन 50 और सी ऑप्शन है आपका 75, डी ऑप्शन है 95। तो हमने आर्थ्रोपोडा के लेक्चर में बताया है कि 80% स्पीसीज बिलोंग करती हैं, लेकिन यहां पर ऑप्शन आपका क्या होगा, 75%। 75% जो जानवर हैं वो किसमें आते हैं, आर्थ्रोपोडा में आते हैं। नेक्स्ट, ये क्या है, in which order complete metamorphosis is present. अब ये देखिए, पहले तो आपको मैं बता दूं कि मेटामॉर्फोसिस कहते किसे। तो मेटामॉर्फोसिस क्या है, कायांतरण। तो कायांतरण जैसे कंप्लीट होती है और इनकम्प्लीट होती है, पूर्ण अपूर्ण दो प्रकार की मेटामॉर्फोसिस होती है। तो पहली कौन सी होती है मेटामॉर्फोसिस, वो होती है कंप्लीट और दूसरी होती है इनकम्प्लीट। अब कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस में चार स्टेजेस होती हैं। कितनी स्टेज होती हैं? चार स्टेज होती हैं। वो कौन कौन सी स्टेज हैं? पहला तो होता है आपका एग। क्या होता है? एग। और दूसरा है एग से क्या निकलते हैं? वो निकलते हैं लार्वा। क्या निकलते हैं? लार्वा निकलते हैं। फिर क्या है? लार्वा से बनता है प्यूपा। लार्वा से क्या बनता है? प्यूपा बनता है। प्यूपा से फिर क्या बनता है? एडल्ट बनता है, एडल्ट। तो ये बन गया आपका एडल्ट। ये हो गई आपकी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस। एडल्ट ने क्या किया, एग दिए, एग से लार्वा निकला, लार्वा से प्यूपा बना, प्यूपा से फिर एडल्ट बन गया। तो ये जो लाइफ साइकिल है, चक्र है, ये होता है आपका कंप्लीट। तो ये कंप्लीट जो है वो किसमें पाया जाता है? वो पाया जाता है आपका, जैसे 29 ऑर्डर हैं तो 29 ऑर्डर को दो भागों में डिवाइड किया गया है, ए पटेरियोगोट, पटेरियोगोटा। तो ए पटेरियोगोट में कितने आते हैं? 4 ऑर्डर आते हैं। पटेरियोगोट में कितने हो गए जब 4 निकल गए, बचे 25 ऑर्डर। 25 को भी दो भागों में डिवाइड किया गया। कौन कौन से हैं? इग्जो पटेरियोगोटा और इंडो पटेरियोगोटा। तो ये इंडो पटेरियोगोटा में जो 9 ऑर्डर हैं उनमें से कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस ये पाई जाती है। इनकम्प्लीट जो इग्जो पटेरियोगोटा होते हैं, जो इग्जो पटेरियोगोटा होते हैं उनमें पाई जाता। अब इनमें क्या होता है इनकम्प्लीट में? इनकम्प्लीट में क्या है कि ये हो गया आपका एडल्ट, ये हो गया एडल्ट। एडल्ट ने क्या किया, एग दिया, एग लेइंग हो की, एग से क्या बने, निम्फ बना। क्या बना, निम्फ या नेड बनते हैं, नेड से एडल्ट बन जाते हैं ये। अब देखिए इसमें और इसमें क्या अंतर है। इसमें अंतर ये है कि इसमें 3 स्टेज हैं। कौन से हैं इनकम्प्लीट में 3 स्टेज? वो ये है कि एडल्ट है, एग है, निम्फ है। क्या है? निम्फ। ये। और इसमें कौन सी स्टेज गायब है? वो है आपकी प्यूपल स्टेज गायब है। जो इमैच्योर स्टेज है वो लार्वा है इसमें, इसमें निम्फ है, लेकिन निम्फ के बाद में प्यूपा नहीं है, तो इसको इनकम्प्लीट कह देते हैं और इसको कंप्लीट कहते हैं। तो थाइसान्यूरा पहला ऑप्शन है, आर्थोपिटेरा दूसरा ऑप्शन है, सी ऑप्शन है आपका हेमीपिटेरा और डी ऑप्शन है लेपिडोपिटेरा। तो ये जो थाइसान्यूरा, आर्थोपिटेरा और हेमीपिटेरा, ये तीनों ऑर्डर किसमें आते हैं? ये आते हैं आपके इक्जोपटेरियोगोटा में, जिसमें इनकम्प्लीट लाइफ मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। लेकिन जो लेपिडोपटेरा है, कोलियोपटेरा, हाइमेनोपटेरा, ये ऑर्डर किसमें आते हैं? ये आते हैं इंडोपटेरियोगोटा में, जिनमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? लेपिडोपटेरा।
और नेक्स्ट क्या है? Anti locust organisation was establish in the year. Locust हमने बताया कि टिड्डी को बोलते हैं, किसको बोलते हैं? टिड्डी को बोलते हैं। अभी देखो टिड्डी का अटैक भी हुआ था, जिस टाइम पर कोरोना का बहुत ज्यादा बीमारी फैली हुई थी उसी टाइम पर टिड्डी का भी अटैक हुआ था। और कहा था कि दिल्ली वाला रीजन जो राजस्थान है वहां पर इसका अटैक बहुत ज्यादा हुआ था, पाकिस्तान से आई टिड्डी, ये कहा गया। तो टिड्डी को क्या बोलते हैं? लोकस्ट बोलते हैं। क्या कहते हैं? लोकस्ट। किसमें आता? आर्थोपेटेरा में आता ये ऑर्डर में। अब इसका organisation was establish in the year, इसका ऑर्गेनाइजेशन पूछा गया। तो इसका ऑर्गेनाइजेशन में ऑप्शन क्या है? पहला ऑप्शन है 1919, 1929, 1939, ये ऑप्शन सही है। 1939 में ये जोधपुर में, कहां पर है? जोधपुर राजस्थान में है ये। और टिड्डी का अटैक तो जान ही रहे हो, ये फसल को बहुत ज्यादा हानि पहुंचाता है। और जो लोकस्ट टिड्डी है ये क्या है? इंटरनेशनल पेस्ट है। क्या कहते हैं? इंटरनेट। इसीलिए इसको एंटी लोकस्ट ऑर्गेनाइजेशन इसी इंसेक्ट के लिए बनाया गया है, क्योंकि बहुत हानि पहुंचाता है। ये बल्क में चलता है, ग्रुप में, लाखों करोड़ों की संख्या में चलेगा और ये फसल को 2 घंटे 3 घंटे या में पूरा पूरा साफ कर देगा, खराब कर देगा, खा जाएगा। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? तीसरा नंबर 1939 जोधपुर राजस्थान में। क्या है? The term host plant resistant was first use by, तो जो आपका होस्ट प्लांट रेजिस्टेंस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? तो वो किया गया था आपका पहला ऑप्शन क्या है? आर एच पेंटर, दूसरा ऑप्शन है एच एस पुथी, तीसरा है एस प्रधान और स्मिथ। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आर एच पेंटर ने किया। एच एस पुर्थी क्या है कि ये इंटोमोलॉजिस्ट हैं और इन्होंने एक बुक लिखी थी, text book of agriculture entomology, और ये इंडिया के प्लांट प्रोटेक्शन एडवाइजर भी रह चुके हैं। प्रधान क्या है? प्रधान जो एस प्रधान है, इन्होंने इनको father of modern applied entomology कि ये पिता कहे जाते हैं। स्मिथ बायोलॉजिकल कंट्रोल दिया इन्होंने। तो स्मिथ ने क्या दिया? बायोलॉजिकल कंट्रोल दिया, और ये मॉडर्न अप्लाइड Entomology के पिता हैं प्रधान। पुर्थी क्या है? इन्होंने बुक लिखी है, text book of agriculture entomology, और ये एडवाइजर रहे हैं इंडिया में, प्लांट प्रोटेक्शन एडवाइजर रह चुके हैं। लेकिन होस्ट प्लांट रेजिस्टेंट ये आर एच पेंटर ने दिया। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? R H Painter.
नेक्स्ट क्या, how many pair antenna are present in Crustacea. तो क्लास क्रस्टेसिया हमारा जो फर्स्ट लेक्चर है आर्थ्रोपोडा बना हुआ है, उसमें हमने आपको बताया है कि किसमें कितने जोड़ी पैर और किसमें कितने जोड़ी एंटीना और क्या करेक्टर हैं। तो वही पूछा गया है कि how many pairs of antenna are present in Crustacea. तो क्रस्टेसिया में एंटीना के कितने जोड़े मौजूद होते हैं। अब एंटीना तो आप जानते होंगे ना, जो इंसेक्ट में होता है, ये जैसे माउथ है, हेड है उसका, तो ये लगे होते हैं, ये क्या होते हैं, एंटीना होते हैं उसके, ठीक। तो कितने पेयर इंसेक्ट में कितने पेयर पाया जाता है, इंसेक्टा में वो है वन पेयर। इसमें कितने पाए जाते हैं, इसमें पाए जाते हैं आपके टू पेयर्स। कितने पेयर्स पाए जाते हैं, दो। चार एंटीना होते हैं क्रस्टेसिया में, चार एंटीना होते हैं, टू पेयर्स पाए जाते हैं। और क्रस्टेसिया में कौन से एनिमल्स आते हैं या जीव आते हैं, वो है आपका क्रैब और लोबस्टस श्रिम्प, झींगा मछली। अगला, which of the following is not type of antenna. अब यही पूछा गया है कि एंटीना इनमें से कौन सा एंटीना नहीं है। तो अगर जो आपको पता होगा, आपने एंटीना पढ़े होंगे, तब तो करेक्ट ऑप्शन मार देंगे, लगा देंगे। तो पहला क्या है, मोनलीफॉर्म, ये भी एक एंटीना है। ये एंटीना किसमें पाया जाता है, ये पाया जाता है टर्माइट में, दीमक में ये एंटीना पाया जाता है, ठीक। दूसरा क्या है, जेनिकुलेट। जेनिकुलेट एंटीना जो है हाइमेनोपेटेरा में, ये दीमक में पाया जाता है, मोनलीफॉर्म टर्माइट में, और ये पाया जाता है आंट में। ये पा-, मोनलीफॉर्म किसमें पाया जाता है, व्हाइट आंट में, और जेनिकुलेट पाया जाता है आपका सिर्फ आंट में, हनी बी में। इसमें क्लेवेट पाया जाता है आपका, ये भी एक एंटीना, ये बीटल्स में पाया जाता है। और ये क्या है, डेक्टिकस, ये एंटीना नहीं है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, D number, Decticus. Largest group, group of Arthropoda, largest group of Arthropoda, Arthropoda का सबसे बड़ा समूह है। तो हमने आपको बताए सेवन क्लास बताया था आर्थ्रोपोडा में, तो उनमें से सबसे बड़ा जो क्लास है वो कौन सा क्लास था? तो पहला ऑप्शन क्या है इसका, क्रस्टेशियंस, जिनमें केकड़ा आते हैं। दूसरा है इंसेक्ट, तीसरा है अरेक्निडा। तो अरेक्निडा में आप बताएँ मकड़ी, स्पाइडर और स्कॉर्पियन, टिक्स, माइट आते हैं। इंसेक्ट वाला इंसेक्टा जो है ये सबसे बड़ा ग्रुप है, लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ आर्थ्रोपोडा। अब insect active during dusk are called, संध्या के समय सक्रिय कीट कहलाते हैं। तो संध्या किसे कहते हैं? शाम को, जिस टाइम पर ना रात हुई हो और ना ही दिन बचा हो, उस टाइम को, उस काल को क्या बोलते हैं? संध्या काल बोलते हैं, शाम का टाइम बोलते हैं। तो उस टाइम पर जो कीट सक्रिय होते हैं, ज्यादा एक्टिव रहते हैं, फसल को ज्यादा हानि पहुंचाते हैं, उनको क्या कहते हैं? तो पहला ऑप्शन क्या है? ड्यूरनल, दूसरा ऑप्शन है आपका नॉक्टर्नल, और तीसरा ऑप्शन आपका है क्रेप्सिकुलर, चौथा ऑप्शन है नॉन ऑफ दीज। तो ड्यूरनल मतलब होता है जो दिन में, दिन में जो एक्टिव होते हैं उनको ड्यूरनल कहते हैं। तो ये दिन में तो पूछा नहीं गया। बी ऑप्शन क्या है? नॉक्टर्नल। अब नॉक्टर्नल उसे कहते हैं जो रात के टाइम पर एक्टिव रहते हैं, जो इंसेक्ट रात के टाइम पर एक्टिव होते हैं उनको नॉक्टर्नल कहते हैं, और जो दिन में होते हैं उनको ड्यूरनल कहते हैं। जैसे रात की रानी एक प्लांट भी है जो जिसके फूल कब खिलते हैं? रात के टाइम पर खिलते हैं। और क्रेप्सकुलर ये है संध्या के टाइम पर। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सी नंबर, क्रेप्सकुलर। ये शाम के टाइम पर एक्टिव रहते हैं। तो ये थे हमारे 25 क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, ये हमने आपको बताए और इनके ऑप्शन भी बताए हैं जिनसे आपको बहुत ज़्यादा जानकारी मिलेगी। और हमारे यहाँ पर एमएससी, बीएससी के बैच चालू हो गए हैं, आप आ सकते हैं, ज्वाइन करिए। धन्यवाद।